फिल्म इंडस्टी में धगदग गर्ल के नाम से मशूर है पॉपुलर एक्टरस माधुरी दिक्षित माधुरी दिक्षित हमेशा ही अपनी दमदार एक्टिंग और खुपसृती के जरिये अपने फैंस को दीवाना करती हुई नसराती है अब तक फिल्म इंडस्टी में माधुरी ने कई बहतरीन और शानदार फिल्में दिया है वही माधुरी एक से बढ़कर एक स्टार के साथ भी काम कर चुकी है और इसी लिस्ट में नाम शामिल है बॉलीवुड के सुपरिस्टार सनी देओल का Sunny… दियौओल ने भी अब तक बॉल्ली वुड में कई बहतरीन फिल्में दी हैं और सुपरेस्टार की तौर पर जाने जाती है। लेकिन इन दोनों के बारे में अगर बात की जाये, तो अब तक इन दोनों ने एक फिल्म की है। जी हां सिर्फ एक ही फिल्म में साथ में नजर आई हैं सनी और माधुरी सनी दियोल और माधुरी दिक्षित का करियर लगभग साथ में ही चलता रहा है दोनों ने करीब 30 सालों तक इंडोस्टी पर जम कर राज किया है और आज भी अपने फैंस को दीवाना करते हुए नजर आते हैं जानकर एक लिए आपको बता दें कि दोनों ने अपने फिल्मी करियर में सिर्फ तृदेव फिल्म में साथ में काम किया था जहां एक और तृदेव में सनी और माधूरी की रोमेंटिक केमिस्ट्री को काफी पसंद किया गया था लेकिन दोबारा ये जोड़ी बड़े परदे पर देखने को नहीं मिली इस बात का खुलासा खुद माधूरी ने किया था कि बताया था कि आखिरकार दोनों ने फिर से साथ में काम क्यों नहीं किया दरसल जानकारी के लिए आपको बता दें कि माधूरी ने अपने एक इंट्रिव्यू में बताया था कि स्तनी देवल ज्यादतर एक्शन फिल्में कर रहे थे और मैं रोमेंटिक, फैमिली ड्रामा और कॉमेडी फिल्मों की तरफ ज्यादा ध्यान दे रहे थी जहां एक ओर माधुरी और सनी को फैंस ने तृदेव में काफी पसंद किया लेकिन इस फैं को करने के बाद दोनों को साथ में काम करने का मौका नहीं मिला माधुरी के मुताबिक सामने आया कि दोनों की पसंद की फिल्म में अलग-अलग होने के कारण कभी मौका ही नहीं लगा कि दोनों ही साथ में काम कर सके आज के समय में देखा जाए तो माधूरी दिक्षित आज भी बॉलवोड इंडस्टी का जाना माना नाम है तो वही सानी देवल भी फैंक्स बेसबरी से इंतसार करते हैं दोनों की ही फिल्मों का जानकारी के लिए आपको बता देएं कि दोनों को साथ में देखा गया था आखरी बार एक वेयलटी शो में जब दोनों ही एक दूसरे के साथ डांस करते हुए नजर आये थे हमारे इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आट नाइन नियूज